प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज आप लोगों को कक्षा ग्यारह विषय गणित के पूरे पाठ्यक्रम के बारे में बताने जा रहे हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण आप लोगों की कक्षाएँ चल नहीं पा रही हैं, जिसके कारण गणित के syllabus को 30 परसेंट कम कर दिया गया है। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन सी टॉपिक और कौन-कौन से चैप्टर को कम किया गया है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला देखिए जो इकाई है, इकाई फर्स्ट। इकाई फर्स्ट का नाम है समुच्चय तथा फलन। समुच्चय तथा फलन में पहला चैप्टर हमको पढ़ना है समुच्चय। अब देखिए ये समुच्चय पहला चैप्टर है आपका, ठीक है। तो इस पहले चैप्टर में ये दो टॉपिक निकाल दी गई है, समुच्चयों का अंतर, पूरक समुच्चय, इसको समुच्चय में नहीं पढ़ना है, ठीक। दूसरा देखिए, दूसरा चैप्टर है संबंध तथा फलन। संबंध तथा फलन में वास्तविक संख्याओं के समुच्चयों का अपने से कार्तीय गुणन R cross R cross R means triple कार्तीय गुणन को निकाल दिया गया है, ठीक है। फिर दूसरा फलनों का योग, अंतर, गुणन तथा भागफल, इस टॉपिक को भी निकाल दिया गया है। तीसरा चैप्टर है त्रिकोणमिति फलन। त्रिकोणमिति फलन में साइन थीटा बराबर साइन अल्फा, कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा तथा टेन थीटा बराबर टेन अल्फा प्रकार के त्रिकोणमिति समीकरणों के व्यापक हल को भी निकाल दिया गया है, ठीक है। और एक चीज ये देखिए, जो इकाई फर्स्ट है यहाँ से हमारे उनतीस नंबर की क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इकाई फर्स्ट से उनतीस नंबर का क्वेश्चन आता है, ठीक है। चलिए इकाई सेकंड, इकाई सेकंड में देखिए दूसरी इकाई में, दूसरी इकाई का नाम है बीजगणित। यहाँ से सैंतीस नंबर की क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। जिसमें पहला चैप्टर है गणितीय आगमन का सिद्धांत, ठीक है। अब देखिए गणितीय आगमन का जो सिद्धांत है इस पूरे चैप्टर को निकाल दिया गया है, इस पूरे चैप्टर को हम लोगों को नहीं पढ़ना है, ठीक है। दूसरा चैप्टर है समृद्ध संख्याएं तथा द्विघात समीकरण। तो इस चैप्टर्स में समृद्ध संख्याओं का ध्रुवीय निरूपण, समृद्ध संख्याओं के ध्रुवीय निरूपण को निकाल दिया गया है। तीसरा चैप्टर है रैखिक असंख्याएं। रैखिक असंख्या में कोई परिवर्तन नहीं है, इसको पूरा पढ़ना है, ठीक। चौथा चैप्टर है क्रमचय तथा संचय। क्रमचय तथा संचय में भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, पूरी टॉपिक को पढ़ना है, पूरे चैप्टर को पढ़ना है। पांचवा चैप्टर है हम लोगों का द्विपद प्रमेय। इस द्विपद प्रमेय को पूरी तरह से निकाल दिया गया है, ठीक है। इस द्विपद प्रमेय को नहीं पढ़ना है, इसलिए यहाँ देखिए कट का साइन है। अगला छठवां चैप्टर है अनुक्रम तथा श्रेणी। अनुक्रम तथा श्रेणी में देखिए बेटा, यहाँ पे हम लोगों को समेशन के बराबर वन टू के समेशन के बराबर one to N K square, summation के बराबर one to N K cube. इस पे जो बेस्ड क्वेश्चन होंगे उनको नहीं पढ़ना है, ठीक है। इकाई तीन देखिए, इकाई तीन है निर्देशांक ज्यामिति। निर्देशांक ज्यामिति से तेरह नंबर की क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें पहला चैप्टर है सरल रेखा। सरल रेखा में क्या टॉपिक निकाली गई है? दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी। दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी को निकाल दिया गया है, इस टॉपिक को नहीं पढ़ना है। इसमें दूसरा चैप्टर है शंकु परिच्छेद। शंकु परिच्छेद को पूरा पढ़ना है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं है। और तीसरा टॉपिक है इसमें त्रिमिति ज्यामिति, चैप्टर तीन है त्रिमिति ज्यामिति, इसमें भी कोई परिवर्तन नहीं है, पूरा पढ़ना है हम लोगों को। आगे देखिए, इकाई फोर है कलन। इकाई फोर का नाम है कलन, जिससे नौ नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें चैप्टर्स है सीमा तथा अवकलज। एक चैप्टर है केवल सीमा तथा अवकलज, इसमें भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, इस पूरे टॉपिक को हमको पढ़ना है। इकाई पाँच है गणितीय विवेचन। गणितीय विवेचन को पूरी तरह से निकाल दिया गया है, इकाई पाँच को हम लोगों को पढ़ना ही नहीं है, पूरी तरह से निकाल दिया गया है, ठीक है। इकाई छः सांख्यिकी तथा प्रायिकता। सांख्यिकी तथा प्रायिकता से बारह नंबर की क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। पहला चैप्टर है सांख्यिकी। सांख्यिकी में देखिए कौन सी टॉपिक निकाली गई है, बारंबारताओं, बंटनों का विश्लेषण जिनका माध्य समान लेकिन प्रसरण अलग-अलग है, इस टॉपिक को निकाल दिया गया है, सांख्यिकी में हमको नहीं पढ़ना है। और सेकंड चैप्टर है इसका प्रायिकता। प्रायिकता में कोई परिवर्तन नहीं है, पूरी तरह से प्रायिकता को पढ़ना है, ठीक है। तो इस तरीके से ये रहा पूरा syllabus आपका। इसी syllabus के अनुसार हम लोगों को सिस्टमेटिक ढंग से सभी चैप्टर को पढ़ना है, ठीक है। धन्यवाद।